किसी ने भी ये चीज एक्सपेक्ट नहीं किया था। जी हाँ गाइस, आप लोगों को पता होगा कल था मैच usa vs Pakistan का एंड यूएसए ने ये मैच जीत लिया। पाकिस्तान कल पहले बैटिंग किए थे एंड उन्होंने 160 रन टारगेट दिया था एंड यूएसए पूरा चेज नहीं कर पाए थे, उन्होंने टाई कर दिया था मैच को। तो उसके बाद एक सुपर ओवर हुआ एंड उस सुपर ओवर में यूएसए मारे 18 रन जिसे पाकिस्तान चेज नहीं कर पाया and USA won the match. और ये इतनी बड़ी बात है यूएसए के लिए, आईसीसी ने इसे बिगेस्ट अपसेट का टैग दिया in the World Cup history. So no one was expecting this. And if you guys don't know तो मैं आप लोगों को बता दूं कि यूएसए की तरफ से एक इंडियन बॉलर खेल रहे हैं जिनका नाम है सौरभ नेत्रवालकर। वो मुंबई से एंड 2010 में वो इंडिया के लिए अंडर 19 वर्ल्ड कप भी खेले हैं। वो कल के मैच में बहुत ही अच्छी बॉलिंग की, उनका फिगर था 2 for 18 and then super over भी वही डाले थे एंड उन्होंने पाकिस्तान को चेज नहीं करने दिया टारगेट और यूएसए को ये मैच जिता दिए। तो वही कल से उनका स्टोरी वायरल जा रहा है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि वो मुंबई से एंड इंडिया की तरफ से वो 2010 में अंडर 19 वर्ल्ड कप खेले हैं जिसमें वो पाकिस्तान से हारे थे एंड उस टाइम उस पाकिस्तान टीम में babar Azam भी थे। But then he came to USA and वो अपनी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट की कंप्यूटर साइंस में एंड ओरेकल में काम भी किए एंड कल फाइनली वो पाकिस्तान को डिफीट करके अपना रिवेंज ले लिए। तो उन्हें अप्रिशिएट करते हुए सूर्य कुमार यादव भी कल अपनी स्टोरी पे ये डाले थे, तुला मानला भाऊ, very happy for you and your family back home. And Kane Williamson भी बोले कल के मैच के बारे में, USA vs Pakistan was an amazing game of cricket, it's great for the growth of cricket. And moreover USA के प्लेयर्स को इतना अप्रिशिएट क्यों किया जा रहा है, क्योंकि उनका कोई कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है। उन्हें एक मैच का सिर्फ 20,000 मिलता है इंडियन रुपीज में एंड इतना कम पेमेंट होते हुए भी वो 2022 के फाइनलिस्ट को हराए, तो इसीलिए उनके हर एक जीत को इतना अप्रिशिएट किया जा रहा है। एंड इस जीत के साथ USA top of the table चले गए हैं, which increase their chances of getting into super 8। And ये babar Azam और पाकिस्तान टीम के लिए बहुत ही बुरी न्यूज है। स्पेशली babar Azam की कैप्टनसी पे बहुत सवाल उठाए जा रहे हैं कि लास्ट कपल ऑफ ईयर से वो स्मॉल एसोसिएट नेशन से भी हार रहे हैं।